सेकेंड ईयर आज का जो लेक्चर है वो एक्सरसाइज 3.2 का क्वेश्चन नंबर टू पे होगा। क्वेश्चन नंबर वन है उसका, उसके सारे पार्ट्स हमने कर लिए थे। आज हम क्वेश्चन नंबर टू स्टार्ट करेंगे। इसमें भी आपको इंटेग्रल्स गिवन है, आपको इन्हें इवेल्युएट करना है। फर्स्ट हम इसका पार्ट करेंगे सेकंड वाला। तो इसमें फंक्शन है one minus x square one plus x square d x. अब अगर डिफ्रेंसिएशन में देखा जाता तो ये ऊपर नीचे फंक्शन आ रहा है, हम डिफ्रेंसिएशन में इस पे लगाते क्वोशेंट रूल, लेकिन इंटीग्रेशन में आपने ऐसा नहीं करना, इसमें डिफरेंट इसके लिए रूल्स हैं। क्वोशेंट रूल नहीं लगेगा। अब यहाँ पे देखें ऊपर भी पावर टू है, नीचे भी पावर टू है। This is an improper fraction, और जब भी इम्प्रॉपर फ्रैक्शन होती है उसको प्रॉपर में कन्वर्ट करने के लिए हम डिवाइड करते हैं, ठीक है। अब इसको जब प्रॉपर में कन्वर्ट करेंगे, आपने फर्स्ट ईयर के चैप्टर फाइव में पढ़ा हुआ है, वन माइनस एक्स स्क्वायर को डिवाइड करेंगे वन प्लस एक्स स्क्वायर से, तो यहाँ पे हम माइनस वन से अगर मल्टीप्लाई करें इसको तो ये हो जाएगा minus one minus x square, ठीक है। साइन चेंज करेंगे, ये हो जाएगा प्लस, ये भी प्लस, तो यहाँ से ये कैंसिल हो जाएगा, ये टू आ जाएगा। और जब आप इसको प्रॉपर में कन्वर्ट कर लिया हमने तो ये आ जाएगा माइनस वन। क्वोशेंट यहाँ पे आता है, quotient plus remainder over dividend divisor, ठीक है। तो ये क्वोशेंट प्लस रिमाइंडर है टू और डिवाइज़र है वन प्लस एक्स स्क्वायर। तो इस तरह से आपने इम्प्रॉपर को चेंज करके प्रॉपर में कर दिया और ये हमारा क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है। तो प्रॉपर में इस तरह से आ गया। अब हम क्या करेंगे, इसके इंटेग्रल्स को सेपरेट कर लेंगे, माइनस वन के साथ डी एक्स अलग से, टू के साथ इस टर्म के साथ डी एक्स अलग से। अब माइनस वन की जो इंटीग्रेशन है वो तो सिंपली एक्स आ जाएगी, ठीक है, माइनस एक्स। अब जो नेक्स्ट वाला है उसमें टू बाहर आ गया, बाकी बचा one over one plus x square d x. अब इंटीग्रेशन में हम क्या करेंगे, हमें मालूम है, मैं साथ साथ आपको रूल्स बता रही हूँ, एक साथ इकट्ठे नहीं मैंने बताए, ताकि जैसे जैसे क्वेश्चंस हमारे पास आते जाएंगे हम उनके जो डिफरेंट डिफरेंट रूल्स हैं, इंटेग्रल्स हैं, वो हम सॉल्व करते जाएंगे। हमें मालूम है टेंजेंट इनवर्स एक्स का जो डेरिवेटिव होता है that is equal to one plus x square, one और वन प्लस एक्स स्क्वायर। हमने चेक करना है कि ये फंक्शन किसका डेरिवेटिव है। So this is the derivative for tangent inverse of x. So इसकी इंटीग्रेशन जो है टू एज इट इज़, और इस सारे की जगह आ जाएगा tangent inverse of x plus constant of integration, क्योंकि हम बात कर चुके हैं कि integration is the reverse process of differentiation. Differentiation में हम टेंजेंट इनवर्स का डेरिवेटिव फाइंड करते हैं, वो वन और वन प्लस एक्स स्क्वायर आता है। इंटीग्रेशन में हमें ये वाला फंक्शन गिवन है, हमने इसका इंटीग्रेट इसको इंटीग्रेट करना है। तो जब इसको इंटीग्रेट करेंगे तो हमने इसको रिवर्स में आना है कि this is the derivative of tangent inverse of x. So answer is tangent inverse of x plus c. Clear हो गया। तो ये क्वेश्चन आपने इस तरह से करना है। आप इसकी जो डायरेक्शन प्लेस है वो चेंज कर सकते हैं, प्लस वाले को पहले लिख लिया, फिर minus x and plus c.
नेक्स्ट हमारे पास आ रहा है इसका पार्ट थर्ड क्वेश्चन सेकंड का। वो कैसे करेंगे? गिवन है d x over x plus a. हमें अब यहाँ पे नीचे जो डिनोमिनेटर है उसमें स्क्वायर रूट इन्वॉल्व हो गया। आपको मालूम है जब भी डिनोमिनेटर में स्क्वायर रूट आ जाए तो हम रेशनलाइज करते हैं, सबसे पहला स्टेप हमारा। तो यहाँ पे हम इसको रेशनलाइज करेंगे, एक्स प्लस ए मल्टीप्लाई करेंगे एक्स प्लस ए, यहाँ दरमियान में जो साइन है उसको चेंज करके, ठीक है। अब यहाँ से ये आ जाएगा एक्स प्लस ए माइ ऊपर वाला एज इट इज़, नीचे जो है ये a plus b a minus b है, तो ये आ जाएगा ए का स्क्वायर एंड माइनस बी का स्क्वायर, ये इससे कैंसिल हो गया। नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पे डी एक्स साथ में, नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, x plus a minus under root x, जब स्क्वायर रूट कैंसिल हुआ था यहाँ पे इस तरह बन गया। अब एक्स एक्स से कैंसिल हो जाएगा, बाकी बच जाएगा over a and this into d x. A चूँकि कांस्टेंट है उसको आप बाहर ले लेंगे। इंटीग्रेशन का रूल है कि कांस्टेंट साइड पे आ जाता है बाहर, अंदर हमारे पास जो फंक्शन बचेगा वो ये रह जाएगा, ठीक है। अब हम दोनों की इंटीग्रेशन अलग कर लेंगे। वन ओवर ए इस पूरे के साथ है, इंटीग्रेशन अलग करने के बाद भी वो दोनों के साथ आएगा। यहाँ पे ब्रैकेट लगाएंगे और integration of x plus a d x and minus integration of under root x d x and bracket close. One over a integration of x plus a का मतलब है यहाँ पे हम इसको पावर में लिख लेते हैं ता, ताकि आपको इंटीग्रेट करने में आसानी रहे। One over two d x and bracket, this is equal to one over a, bracket लगाइए आपने। यहाँ पे x का डेरिवेटिव वन है, a का ज़ीरो है, यानी कि वन, तो वन साथ में मौजूद है, होल पावर है, यहाँ पे हम पावर फार्मूला लगा सकते हैं। That will be this one and minus इसकी इंटीग्रेशन तो सिंपल आ जाएगी, close and plus constant of integration. यहाँ पे आ गया one over a x plus a की whole power three over two, three over two minus three over two and three over two plus c. यहाँ से हो जाएगा one over a two over three and x plus a power three over two minus two over three x power three over two and plus c. So this is the answer. आप चाहें तो यहाँ पे टू ओवर थ्री को कॉमन भी ले सकते हैं, तो ये टू ओवर थ्री ए हो जाएगा and this is x plus a power three over two and x power three over two and plus c. So this is the answer for this integral. Clear?
नेक्स्ट आपने पार्ट करना है इसका part number four question number two का। ये बिल्कुल सेम है क्वेश्चन नंबर वन के पार्ट फोर की तरह, ये आपने खुद करना है। क्वेश्चन नंबर टू का जो फोर पार्ट है वो बिल्कुल सेम क्वेश्चन नंबर वन के फोर पार्ट की तरह है। ये मैं आपको करवा चुकी हूँ, आपने पिछले लेक्चर में अगर आपने देखा होगा, समझ आ गई है आपको, तो आपने उसको देख के इस पार्ट को भी खुद सॉल्व कर लेना है। तो इस तरह से आपके क्वेश्चन जो हैं फोर तक अटैम्प्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट लेक्चर में हम जो बाकी क्वेश्चन नंबर टू के पार्ट्स रह गए हैं वो सॉल्व करेंगे।